चलिए अब हमारे प्रधानमंत्री माननीय श्री narendra modi जी के वादों को जरा उनका आकलन कर लेते हैं। तो क्या-क्या वादे किए उन्होंने? 2014 में लोकसभा, लोकसभा चुनाव से पहले, लोकसभा चुनाव के दौरान जो उन्होंने जनता से वादे किए, बड़े-बड़े वादे, बड़े ढोल पीट के वादे किए, लेकिन उनका हुआ क्या आप सबको मालूम है। फिर भी एक-एक करके देखते हैं कि उनके क्या-क्या वादे थे। तो उन्होंने वादा किया, और ये पहले से भी था, भाजपा का बड़ा जबरदस्त जो है ये वादा रहा, अनुच्छेद 370, जिसको धारा 370 बोलते हैं, धारा नहीं बोलते उसको, ये धारा सही शब्द नहीं है, क्योंकि संविधान के जितने भी प्रावधान हैं उन्हें अनुच्छेद कहा जाता है, धारा नहीं कहा जाता। धारा आम जो कानून है उसमें कहा जाता है, जैसे आईपीसी के अंतर्गत है या सीआरपीसी या सीपीसी के अंतर्गत है या और जो कानून है, लेकिन संवैधानिक जो भी प्रावधान है उन्हें अनुच्छेद कहा जाता है। इंग्लिश में आर्टिकल बोलते हैं। तो आर्टिकल 370 या अनुच्छेद 370 इसको खत्म करने का वादा था। आर्टिकल 370 कश्मीर से जुड़ा हुआ एक आर्टिकल है जो हमारे संविधान में है। उसमें कश्मीर के साथ हमारा विलय किस तरह से है, उसके साथ हमारे संबंध किस तरह से हैं, वो सारी चीजों की व्याख्या की गई है। तो ये बड़ा ढोल पीट पीट के कहते थे, भाजपा कहती थी कि हम अनुच्छेद 370 को खत्म करेंगे। किया क्या? माननीय प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार के दौरान भी बड़ा वादा किया गया था, उसके बाद में ये खूब ढोल पीटते रहे। अब 4 साल इनके भी चले गए, narendra modi जी के भी, लेकिन वादा पूरा किया? अब तो इन्हें ध्यान भी नहीं है, अब तो ये उसकी बात भी नहीं करते। इसके अलावा राम मंदिर, अगर राम मंदिर बना देंगे तो फिर इलेक्शन काहे पे लड़ेंगे, चुनाव काहे पे लड़ेंगे? ये तो इनका ऐसा मुद्दा है जिसपे हिंदू मुस्लिम जो बाइफर्केशन है उसे करके हिंदू और मुस्लिमों में बांट के पूरे देश को ये लड़ाई लड़ते हैं। तो राम मंदिर ना बना है ना बनेगा, और ये केवल एक मुद्दा रहेगा ताकि Bjp की सर, Bjp इस पर इलेक्शन लड़ सके। वो इनके विषय में एक बड़ी अच्छी वो भी है, बड़े कमेंट करके लोग कहते भी हैं, आप लोगों ने सुना भी होगा कि मंदिर यहीं बनाएँगे पर तारीख नहीं बताएँगे। ये जरूर कहते हैं मंदिर यहीं बनाएँगे पर तारीख नहीं बताएँगे। क्यों भैया, बताते क्यों नहीं? और मामला जब सुप्रीम कोर्ट में है तो आप जानते हैं जब तक कोई भी मसला माननीय अदालत के समक्ष है, उसके सामने है, उस पर कोई कुछ नहीं कर सकता। कोई सरकार, कोई अधिकारी, कोई मंत्री, कोई व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता। और सुप्रीम कोर्ट के अंतर्गत ये राम मंदिर का मसला राम जन्मभूमि का मसला इस समय है, जो भी कुछ होगा वहीं से होगा, उससे पहले नहीं होगा। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि ये 2019 के चुनाव से पहले कुछ नहीं होगा और उसके बाद भी कुछ नहीं होगा, केवल वादा ही वादा है और कुछ नहीं है, क्योंकि मुद्दा है, इसी पे तो इन्हें इलेक्शन लड़ना है, इसलिए ये वादा ही रहेगा। अब आ जाए हम अच्छे दिन। अच्छे दिन का वादा किया था माननीय मोदी जी ने, किसके अच्छे दिन आए भाई? किस गरीब के, किस आम आदमी के, किस नौकरी पेशा व्यक्ति के, किस साधारण जनता के, किसके अच्छे दिन आए? लोगों के रोजगार छिन गए नोटबंदी में और जीएसटी के जो इन्होंने हथौड़ा मारा है लोगों के सिर पे देके, उससे लगभग पांच करोड़ से ज्यादा लोग बेरोजगार हो गए। रोजगार देने की बात यह कर रहे थे, उससे इतने लोग बेरोजगार हो गए। तो किसके अच्छे दिन आए? हां, अच्छे दिन आए हैं मेहुल चौकसी के, अच्छे दिन आए हैं विजय माल्या के, अच्छे दिन आए हैं ललित मोदी के, अच्छे दिन आए हैं नीरव मोदी के, और अच्छे दिन आए हैं विक्रम कोठारी के। सारे के सारे देश का पैसा लूटकर देश से फरार हो गए और सरकार ने ही उन्हें भगाने में मदद की है बाकायदा। तो अच्छे दिन उनके आए, आम जनता के अच्छे दिन नहीं आए। ये वोट मांगते हैं आम जनता से और काम करते हैं इन बड़े-बड़े उद्योगपतियों के लिए। अच्छे दिन आए अंबानी के, अच्छे दिन आए अडानी के, अच्छे दिन आए अरबपतियों खरबपतियों के, जिनके पास आज की तारीख में इस देश की लगभग तिहत्तर प्रतिशत प्रॉपर्टी जो संपत्ति है वो देश के मात्र एक प्रतिशत लोगों के हाथ में है। तिहत्तर प्रतिशत प्रॉपर्टी एक प्रतिशत लोगों के हाथ में और सड़सठ करोड़ लोगों के पास मात्र एक प्रतिशत जो प्रॉपर्टी है। ये हाल है। अच्छे दिन उनके आए हैं, अच्छे दिन उनके आए हैं जिनके अरबों खरबों रुपए के लोन सरकार ने माफ कर दिए। तो अच्छे दिन उनके आए हैं। आम जनता के अच्छे दिन नहीं आए, किसान के अच्छे दिन नहीं आए, मजदूर के अच्छे दिन नहीं आए। किसान को वादा किया ना, एक और भी वादा था इन्होंने जो किसान से किया कि हम किसान की फसल को, किसान की फसल का उसकी लागत से दुगना मूल्य देंगे। तो दिया क्या? चार साल हो गए, दुगना मूल्य, उसका डेढ़ गुना मूल्य दिया क्या? नहीं दिया। डेढ़ गुना मूल्य किसका? लागत का। तो लागत माना अगर दस हजार है तो पंद्रह हजार उसका होना चाहिए डेढ़ गुना। और जो लागत है उसमें अभी ये देने की बात कर रहे हैं इस बजट में, लेकिन उसमें क्या कर रहे हैं, जो स्वामीनाथन कमीशन की रिपोर्ट है उस रिपोर्ट के अनुसार उसके कुल लागत जो सी टू जिसे उन्होंने कहा है, सी टू में जैसे जो किसान की मेहनत जितना भी उसमें वो खरीद के जो भी माल लगाता है, चाहे बीज हो या खाद हो या पानी हो, वो प्लस उसकी अपनी मेहनत प्लस उसकी जमीन का जो एक रेंट है, ये सब मिला के जो सी टू बनता है उस पे उसकी लागत का डेढ़ गुना होना चाहिए। और आज की तारीख में अगर हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो गेहूँ जो लगभग साढ़े सत्रह सौ रुपए क्विंटल के हिसाब से आज है, सरकार के हिसाब से एग्जैक्ट में शायद सत्रह सौ पैंतीस के लगभग शायद है, तो उस पे जो दे रहे हैं हम वो तो उसकी लागत भी नहीं है। उसकी लागत ही अगर हम सी टू के हिसाब से देखें तो वो लगभग बाईस सौ रुपए के लगभग आती है और उसके हिसाब से लगभग तैंतीस सौ रुपए प्रति क्विंटल गेहूँ का भाव उसका होना चाहिए, एमएसपी उसका होना चाहिए। लेकिन दिया नहीं दिया, पर आंकड़ों में हेरफेर करके वो सारा का सारा कर रही है, उसके हिसाब से नहीं चल रही जिसके हिसाब से इन्होंने वादा किया। इन्होंने वादा किया था स्वामीनाथन कमीशन की रिपोर्ट के अनुसार डेढ़ गुना देंगे उसकी लागत का, नहीं किया। ये वादा इनका झूठा। जो वादा मोदी ने खूब ढोल पीट पीट कर किया और उनके जो सहयोगी हैं, उनके जो हनुमान हैं रामदेव, उन्होंने भी खूब ढोल पीट पीट कर किया कि जो काला धन है विदेशों से उसे वापस लाएँगे। कितना काला धन? काला धन भी इतना कि हर किसी व्यक्ति के खाते में, देश के व्यक्ति, हर व्यक्ति के खाते में पंद्रह से बीस लाख रुपए तो ऐसे ही आ जाएँगे। इतना काला धन है। लेकिन चार साल बीत गए, लाने की तो बात दूर है, लोगों के खाते जो खुल गए खुल गए, उसके बावजूद भी एक पैसा उनके अकाउंट में नहीं आया। और इसके साथ साथ आज उस पर बोलते भी नहीं है। वही रामदेव जो आज की तारीख में व्यापारी बन गया, उसी रामदेव की एक शब्द भी मुँह से नहीं निकलता अब काले धन के ऊपर। आज की तारीख में तो पूरा बनिया बैठा है, बना हुआ बैठा है, वो पूरा का पूरा व्यापारी बन गया है। सिर्फ कोलगेट का, उसका जो दंत कांति है उसका वो करेगा, सरसों के तेल का वो करेगा, सारे के सारे जो अब कॉस्मेटिक्स है उनका प्रचार करेगा, उस पर नहीं बोलेगा काले धन पे। ये रामदेव का हाल है और यही इनके जो है बाकी और वादों का हाल है। इसके अलावा अगर हम वादा देखें इनका, इनके जो वादे हैं उसमें देखें, इन्होंने कहा 24 घंटे बिजली देंगे। दी क्या 24 घंटे बिजली? भ्रष्टाचार खत्म करने की बात है, किया भ्रष्टाचार खत्म? बहुत लेटेस्ट रिपोर्ट है भ्रष्टाचार के ऊपर, जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो देख रही है ये भ्रष्टाचार के विषय में दुनिया भर में क्या हाल हो रहा है, उसमें हम और नीचे चले गए और हमारी जो स्थिति है और बुरी हो गई। हर साल 2015, 2016, 2017, हर साल लगातार हम नीचे आते चले जा रहे हैं। तो भ्रष्टाचार में और भ्रष्ट होते चले जा रहे हैं। और ये जो मैंने अभी आपको बताया, मेहुल चौकसी है, ललित मोदी है, नीरव मोदी है, ये विजय माल्या है। विजय माल्या तो इन्हीं की मदद से बना, जो Bjp ने उसे वोट दिए तभी तो राज्यसभा में विजय माल्या पहुँचा। और इसके अलावा विक्रम कोठारी और ना जाने कितनी, अभी कल ही मैंने देखा कि 390 करोड़ रुपए का एक और घोटाला हुआ है।
वो भी निकल के एक बैंक में आया है। तो इस सारे के सारे जो घोटाले हैं लगातार हो रहे हैं, तो भ्रष्टाचार लगातार बढ़ता चला जा रहा है। बस इतनी ही बात हो गई है भ्रष्टाचार के विषय में कि जो काम पिछली सरकारों में हजार रुपए में होता था, इनके यहां वो दो हजार में हो रहा है। सिर्फ इतना फर्क पड़ा है, तो भ्रष्टाचार बढ़ा है, भ्रष्टाचार खत्म नहीं हुआ। इसके अलावा इनके जो वादे हैं, दो करोड़ लोगों को, दो करोड़ बेरोजगार नौजवानों को हर साल, पूरे पांच साल में नहीं कहा इन्होंने, पांच साल में तो दस करोड़ लोगों को रोजगार देना था इन्हें, इनके हिसाब से। और मोदी जी को किसी ने कहा नहीं था कि वादे करो आप, उन्होंने अपने आप किए वादे दिखाने के लिए कि वही इस देश के सबसे बड़े कर्णधार हैं, वही इसके जो है मुक्तिदाता हैं, वही इसकी सारी गंदगी को दूर करेंगे, वही एक अपने आप को जो सब कुछ करने वाले एक कल्याणकारी व्यक्ति बनकर आए थे, उन्होंने तो वादा किया था। तो दो करोड़ लोगों को प्रतिवर्ष रोजगार देने की बात इन्होंने कही, जो इन्होंने एक 2015 में राष्ट्रीय स्तर पर एक संस्था बनाई बेरोजगारों के लिए रोजगार देने के लिए, उसमें चार करोड़ अब तक रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं और मात्र ढाई लाख लोगों को इन्होंने रोजगार दिए हैं, मात्र ढाई लाख लोगों को रोजगार दिए हैं। और नोटबंदी और जीएसटी से इन्होंने लगभग पांच करोड़ लोगों को बेरोजगार कर दिया। ये इनका रोजगार देने का हाल है। और इतना ही नहीं, जो जो सर्विसें पहले से निकाली हुई थी, जो वैकेंसीज थी, उनको भी खत्म कर दिया। और हर दिन ये जितनी भी वैकेंसीज हैं सरकारी स्तर पर उनको खत्म करते चले जा रहे हैं और सबको ठेके पर देते चले जा रहे हैं। ठेके का मतलब है कि लोगों को बेरोजगार बना देना। तो लोगों को दो करोड़ रोजगार देने की बात थी खत्म, कहीं कुछ भी याद नहीं। महिलाओं की सुरक्षा, महिला की सुरक्षा का भी वादा था, तो क्या महिलाओं की सुरक्षा इन्होंने की है? आज की तारीख में हर तीन मिनट में महिलाओं पर अत्याचार होता है, सेक्सुअल असॉल्ट होता है, उन पर जो हालत उनकी है वो बद से बदतर होती चली जा रही है। अगर हम देखें तो हर आठ मिनट में देश की हालत यह है कि शोषित पीड़ित समाज की एक बहन बेटी के साथ में बलात्कार होता है और उसकी हत्या होती है। निर्भया कांड के बाद सरकार ने एक कमीशन बनाया, उस कमीशन के बाद कानून में बदलाव किया गया और उस बदलाव के बाद में कानून और सख्त किया गया, लेकिन महिलाओं पर होने वाले अत्याचार दिन प्रतिदिन बढ़ते चले जा रहे हैं। कहीं भी महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं, ना वो अपने घर में सुरक्षित हैं, ना गांव में सुरक्षित हैं, ना स्कूलों में सुरक्षित हैं, ना हॉस्टल में सुरक्षित हैं, ना ही वो सरकारी विभागों में, प्राइवेट जो संस्थान है उनमें कहीं महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं। सड़कों पर चल रही है वहां सुरक्षित नहीं है। कितने ही घटनाएं आपने देखी होंगी कि चलते हुए लड़की, अभी तो मैं कल ही देख रहा था कि लड़की बेचारी शायद ग्यारहवीं का इम्तिहान देने जा रही थी, नौवीं का या ग्यारहवीं का, और उसका गला काट कर मार दिया गया। न्यूज़पेपर में था ना, भारत टाइम्स में मैंने देखा बाकायदा, न्यूज में भी दिखाया। इसी तरह से कितने ही कर जब तक बच्चा छह साल का होता है तब तक मां की तरह ही उसकी देखभाल करना, उसके टीकाकरण का पूरा इंतजाम करना, मां के भी टीकाकरण की व्यवस्था करना, और जब डिलीवरी होने का समय हो उस समय उसके लिए एंबुलेंस इत्यादि की पूरी मेडिकल उसकी जो है व्यवस्था करना, ये सारा का सारा उसका काम है। तीन साल से लेकर पांच साल तक के बच्चों को प्री स्कूल जो एजुकेशन है वो देना उनका काम है। इसके साथ साथ जहां गांव पर एक हजार जो आबादी है, एक हजार की आबादी पर एक आंगनवाड़ी और एक सहायिका है, तो वहां उनका काम यह भी है कि गांव-गांव में घर-घर में जाके वो जो किशोरी बच्चियां हैं, टीनेजर्स बच्ची हैं और महिलाएं हैं, उनको बढ़ती उम्र के साथ साथ क्या-क्या परिवर्तन आते हैं शरीर में, उन सब के विषय में जानकारी देना ये उनका काम है। इक्कीस इक्कीस रजिस्टर्ड उन्हें मेंटेन कर, करने पड़ते हैं प्रतिदिन, और उनको वेतन क्या दे रहे हैं आप? चार हजार, सहायिका को तीन हजार, कहीं ढाई हजार, कहीं पांच हजार, ये हालत कर रखी है। तो महिलाओं का इतना बड़ा संगठन और उसकी तरफ आपको कोई ध्यान नहीं है। उनके जो कम से कम मिनिमम वेज तो उन्हें देना चाहिए था, वो भी उन्हें नहीं मिल रहा। इसके साथ साथ जो मिड डे मील है वो केंद्र सरकार की व्यवस्था है, उस मिड डे मील में जो महिलाएं खाना बनाती हैं मात्र एक हजार रुपए, सिर्फ एक हजार रुपए पर मंथ उनको दिए जाते हैं। क्या होता है एक हजार में, तीन हजार में, चार हजार में? कभी सोचा है कभी सरकार ने सोचा है कभी? माननीय मोदी जी ने इस पर ध्यान दिया है कभी? भाजपा के नेताओं ने ध्यान दिया है इस पे? Congress के नेताओं ने कभी ध्यान दिया है इस पे? कभी नहीं ध्यान दिया। इसके साथ साथ इनका वादा था कि हम किसानों की स्थिति जो है, खेती, जो खेती बाड़ी है उसको, उसका विकास करेंगे, अत्याधुनिक अत्याधुनिक जो सुविधाएं हैं उसका इस्तेमाल करके किसान की आय बढ़ाएंगे। और अब कह रहे हैं दो हज़ार बाईस तक दुगनी करेंगे। अब भैया तुमने जो है नेताओं ने अपनी तो कर ली, अभी अभी कुछ दिन पहले नेताओं की जो आ, वो सैलरी है वो दुगनी हो गई, और किसानों की दो हज़ार बाईस में करोगे? तो ये जो इस तरह के इन्होंने वादे किए हैं, सिर्फ और सिर्फ इनके वादे हैं। इनका वादा ही था ना कि प्रदूषण मुक्त भारत बनाएंगे, गंगा और यमुना और नदियों को प्रदूषण से मुक्त करेंगे। हजारों करोड़ रुपए गंगा और यमुना की सफाई के लिए हजम हो गए, लेकिन न तो गंगा साफ हुई न यमुना साफ हुई। और यहां तक कि अपने बनारस जो उनका क्षेत्र है, संसदीय क्षेत्र है, माननीय मोदी जी ने जो अस्सी घाट है उस पर जाकर खुद फावड़ा चलाया था, अपने आप को जो है एक बड़ा स्वच्छता का मसीहा, प्रदूषण को मुक्त करने का मसीहा घोषित करने की जिन्होंने कोशिश की, नौटंकी करने में, ड्रामे करने में वो सबसे नंबर वन है। तो जो अस्सी घाट पर किया, आज जाकर देख लीजिए रिपोर्ट कि जितना गंदा वो उस समय था, आज उससे भी ज्यादा गंदा अस्सी घाट पर गंगा का पानी हो गया। तो साफ नहीं हुई और मैली हो गई। वो एक गाना है ना उसका जो है, राम तेरी गंगा मैली का, राम तेरी गंगा मैली हो गई पापियों के पाप धोते धोते। तो दिन प्रतिदिन गंदगी बढ़ती चली जा रही है। ये इनका वादा है। एक नहीं, न जाने कितने ही इन्होंने वादे किए लोगों से, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ झूठ बोला। एक पिक्चर का गाना मुझे याद आता है, दुश्मन पिक्चर है राजेश खन्ना साहब की, बड़ा बढ़िया उसमें एक गाना है, लेकिन इन पर पूरी तरह से लागू होता है।
वादा तेरा वादा, वादे पे तेरे मारा गया, बंदा मैं सीधा साधा। मैं इसको यह कहूंगा कि मैं ही बंदा सीधा साधा नहीं, इस देश की सीधी सादी जनता, वादे पे तेरे मारी गई सीधी सादी जनता इस देश की। मोदी जी कुछ करो, इस देश का बेड़ा गर्क करने से पहले सौ बार सोचो और सिर्फ उतने ही वादे करो जितने पूरे कर सकते हो, वरना करो मत। आप ही ने तो कहा था मोदी जी, किसी ने नहीं कहा आपसे, आप ही ने तो कहा था साठ साल का राज एक तरफ और मुझे साठ महीने दीजिए। साठ महीने आपने मांगे थे, किसी और ने नहीं मांगे, आप ही ने कहा था साठ महीने, तो साठ महीने में सारा सब कुछ कर देना चाहिए था, तो साठ में से अड़तालीस महीने तो चले गए, लगभग अड़तालीस महीने चले गए, और बाकी जो रह गए हैं बारह तेरह महीने, इनमें भी आप क्या कर पाएंगे ये सबको मालूम है, क्योंकि आप सिर्फ बोलते ही बोलते हैं, भाजपा सरकार सिर्फ बोलती ही बोलती है, करती कुछ नहीं है, केवल वादे करती है, काम नहीं करती है। भ्रष्टाचार बढ़ता रहे, लोग मरते रहें, लोगों को दो वक्त की रोटी मिले ना मिले, आप पे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मैं तो सिर्फ यही कहूंगा कि ये वादों की और जुमलों की सरकार है। और अमित शाह जी, उन्होंने कहा भी था एक जगह कि वो तो एक जुमला था, अच्छे दिन एक जुमला था। इसके साथ साथ इनके एक और मंत्री ने कहा था जो मध्य प्रदेश से हैं, उन्होंने यह कहा था कि नहीं, जो अच्छे दिन हैं वो उसे आने में पच्चीस साल लगेंगे। भाई ये बात तुम उसी समय बताते ना जिस समय वादा करे कि पच्चीस पच्चीस साल लगेंगे, तब पब्लिक बताती है आपको कि कैसे जो है आप अच्छे दिन का सपना दिखा के यहां सत्ता में बैठ जाएं। और तैयार रहना, दो हज़ार उन्नीस का जो इलेक्शन है उसमें सरकार, सरकार को, भाजपा सरकार को आपको ये जो जनता है देश की बहुत अच्छी तरह से जवाब देगी। भूली नहीं है कोई भी जनता। बेरोजगार युवा जो आज की तारीख में बुरी हालत में है, जो रोजगार के लिए तरस रहा है, जिसकी सारी पढ़ाई, जिसकी सारा समय बेकार तुम लोग, आप लोगों ने कर दिया, उस सबको भूला नहीं है। यही युवा जिसे आप सबसे बड़ी ताकत कहते हो, यही युवा आपको बताएगा। वही किसान, वही मजदूर जिससे आपने झूठे वादे किए हैं, वही आपको बताएगा दो हज़ार उन्नीस के लिए तैयार रहना।